A block is placed on a rough horizontal plane. A time dependent horizontal force F is equal to KT acts on the block. Here K is a positive constant. The acceleration time graph of the block is equal to. तो देखिए टाइम डिपेंडेंट फोर्स लग रहा है और t is equal to zero की यदि बात करें तो फोर्स की जो वैल्यू है वो जीरो के बराबर है। फोर्स का यदि ग्राफ बनाए टाइम के साथ तो आपको ग्राफ मिलता है ऐसा, यानी कि फोर्स धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। तो जब एक रफ सरफेस पर हम एक ब्लॉक को खींचेंगे और ब्लॉक पर हम धीरे धीरे फोर्स बढ़ा रहे हैं तो ब्लॉक को मूव करवाने के लिए उस फोर्स को स्टैटिक फ्रिक्शन को ओवरकम करना होगा। जैसे आप सोचिए बेटा कि एक ज़मीन पे रखे हुए ऑब्जेक्ट को हम खींचना स्टार्ट कर रहे हैं और धीरे धीरे खींच रहे हैं। मान लीजिए मेरे हाथ पर ये एक छोटा सा डिवाइस रखा हुआ है और मैं इसको खींचना स्टार्ट करता हूं धीरे धीरे फोर्स लगाकर, तो कुछ समय तक क्या होगा कि जब तक force, external force limiting friction की वैल्यू को क्रॉस नहीं कर देगा, जब तक ये जो ब्लॉक है ये रेस्ट में रहने वाला है, यानी कि एक्सेलरेशन जीरो होगा। लेकिन जैसे ही मैं लिमिटिंग फ्रिक्शन की वैल्यू को क्रॉस कर दूंगा एक्सटर्नल फोर्स से, अचानक से फ्रिक्शन का नेचर चेंज हो जाएगा, स्टैटिक से काइनेटिक हो जाएगा और काइनेटिक फ्रिक्शन जो है वो जनरली उसका coefficient of friction static friction से कम होता है। तो इसका मतलब जो ग्राफ है वो एकदम से जंप करेगा, थोड़ा सा जंप करेगा और फिर आप, आपको जो है एक्सेलरेशन की वैल्यू इंक्रीज होती जाने वाली है। तो यहां पे मैं लिख रहा हूं when F, when F is less than external force is less than mu into N, mu S into N. यहां पे लिख सकता हूं इसको K T is less than mu S into N, यानी मैं उस टाइम की बात कर रहा हूं mu S N by K से पहले क्या होगा बेटा कि acceleration of the block will be zero, block का एक्सेलरेशन जीरो होगा। तो यहाँ पे एक्सेलरेशन और टाइम के बीच में ग्राफ यदि बनाया जाए तो एक डेड लाइन आपको मिलने वाली है, एक डेड लाइन मिलने वाली है और यहाँ पर यदि टाइम इंस्टेंट की वैल्यू हम बताएं तो आपको मिलने वाली है mu S N divided by K के बराबर। अब इससे ज़्यादा जैसे ही फोर्स होगा एक्सटर्नल फोर्स, तो स्टैटिक फ्रिक्शन को हमने ओवरकम कर लिया है, ब्लॉक स्लाइड करने लगेगा, काइनेटिक फ्रिक्शन एक्ट करने लगेगा। अब काइनेटिक फ्रिक्शन एक्ट कर रहा है तो आप देखिए फोर्स लगा रहे हैं F के बराबर जिसकी वैल्यू है के टी के बराबर, फोर्स लग रहा है kinetic friction which is mu K into N और ये एक्सेलरेट हो रहा है आगे की तरफ, तो एक्सेलरेशन को लिख सकता हूँ net force divide by mass, so K T minus of mu K N divided by total mass में लिख सकता हूँ, तो आपको मिल जाएगा K by M into T minus of mu K N divided by M। ये म्यू के, ये म्यू के है। तो भैया ये एक स्ट्रेट लाइन लग रही है, स्ट्रेट लाइन, और जिसका इंटरसेप्ट नेगेटिव है, तो आपको ग्राफ जो है कुछ ऐसे मिलेगा। अचानक से जो ग्राफ है कुछ ऊपर आ जाएगा, यहाँ पे एक्सेलरेशन जीरो था और अब इसका एक्सेलरेशन इंक्रीज होता रहेगा। इस तरीके से लीनियरली जो है इसका एक्सेलरेशन इंक्रीज होने वाला है। तो आप एक बार ऑप्शन चेक कर लीजिए, ऑप्शन चेक कर लीजिए कौन सा ऐसा ऑप्शन है। ऐसा ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर, अच्छा एक सेकेंड, इसका एक्सेलरेशन जीरो से बढ़ेगा, सॉरी यहाँ पे इसका एक्सेलरेशन जो है बेटा ऑब्वियसली सडन जंप नहीं आएगा, सडन जंप नहीं आएगा क्योंकि हमने जस्ट स्टैटिक फ्रिक्शन को ओवरकम किया है, जस्ट स्टैटिक फ्रिक्शन को ओवरकम किया है, तो क्या होगा, काइनेटिक फ्रिक्शन लगने लगेगा। यदि t की वैल्यू यहाँ पे मैं पुट कर देता हूँ किसके बराबर, mu S N by K के बराबर, mu S N by K के बराबर, तो आपको ये एक बहुत ही छोटा अमाउंट मिलने वाला है, बहुत ही छोटा अमाउंट मिलेगा यहाँ, और यहाँ से इसका एक्सेलरेशन बढ़ना स्टार्ट होगा, यहाँ से इसका एक्सेलरेशन बढ़ना स्टार्ट होगा। तो आंसर हमारा होने वाला है, आंसर हमारा होने वाला है डी ऑप्शन, आंसर हमारा होगा डी ऑप्शन, ठीक है।
Hello my dear students, I am Neeraj Kumar Chaudhary और physics जो बच्चों एक बहुत ही बेहतरीन ऑफर के बारे में आपको जानकारी देनी है। अनलॉक 20 यानी कि Unacademy का अगर कोई भी सब्सक्रिप्शन आप 31 जनवरी को परचेज करते हो तो आपको पूरे 20% ऑफ मिलेंगे। तो बच्चों as soon as possible subscribe कर लीजिए, एक दिन के लिए ऑफर वैलिड है। Best of luck, let's crack it.
तो एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आपके लिए मैं लेके आया हूं। सबसे पहले तो बात यह है कि आस्क अ डाउट फीचर जो है Unacademy वेबसाइट और ऐप पर आ चुका है, जिसमें आप तीन डाउट्स पूछ सकते हैं, एक बार में तीन डाउट्स पूछ सकते हैं। नंबर ऑफ डाउट्स का कोई लिमिट नहीं है, बट आप एक बार में तीन तक डाउट्स पूछ सकते हैं और उन डाउट्स का जो सोल्यूशन है आप अपनी प्रेफर्ड लैंग्वेज में भी आपको मिलने वाला है। तो आप प्रेफर्ड लैंग्वेज वहां पे सिलेक्ट कीजिए, आपको उसी लैंग्वेज में आपके डाउट का सॉल्यूशन मिल जाएगा। और इस फीचर को अवेल करने के लिए, इस फीचर को यूज करने के लिए आपको क्या करना है कि Unacademy की वेबसाइट और लर्नर एप्लीकेशन जो है Unacademy का, उसका लेटेस्ट वर्जन आपको डाउनलोड करना है और उस वेबसाइट और ऐप पर आपको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में अपना डाउट सबमिट करना है और उसका सॉल्यूशन जल्द से जल्द आपको अपनी प्रेफर्ड लैंग्वेज में मिल जाने वाला है। तो फटाफट से जाइए और आपके एग्जाम से पहले उन सारे डाउट्स का जो है सफाया कर लीजिए। इसके बाद दूसरा कि Unacademy Prodigy जो है होने जा रहा है, जिसमें आप 20 लाख तक का आप कॉलेज ग्रांट जीत सकते हैं। ये 29 जनवरी को होने वाला है और 10 ए एम ऑनवर्ड्स इसकी टाइमिंग होने वाली है। Class seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh and twelfth के जो JEE Main और नीट के एस्पिरेंट्स हैं वो इसे दे सकते हैं। और एक्साइटिंग स्कॉलरशिप और रिवॉर्ड्स यहाँ पर होने वाला है। कम आप कंपीट कर रहे होंगे एक ऑल इंडिया लेवल पर, तो इस टेस्ट को देने के लिए आपको करना क्या है, Unacademy की वेबसाइट पर जाके आपको जहां भी कोड पूछा जाए तो NKC sir live code आपको इस्तेमाल करना है, जिससे आप फ्री में बिना कोई चार्ज दिए आप इस Prodigy में एनरोल हो सकें, इस एग्जाम के लिए एनरोल हो सकें। और इसमें रिवॉर्ड्स और स्कॉलरशिप के बारे में बता देता हूँ आपको कि जो रैंक 1 है उसके लिए मैकबुक एयर और रैंक 2 और 3 के लिए iPhone, iPad, Echo Dot and Amazon के ढेर सारे वाउचर्स यहाँ पे होने वाले हैं। और टॉप 10 बच्चों के लिए 100% तक स्कॉलरशिप और अप टू 500 रैंक तक के लिए भी स्कॉलरशिप यहाँ पर आपको मिलने वाली है। इसके बाद Prodigy के बाद बात करते हैं कि दो बैचेस यहाँ पे स्टार्ट होने जा रहे हैं। जो स्टार्टिंग डेट है 27 जनवरी है दोनों बैचेस के लिए, और दोनों ही बैचेस में टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ा रहे होंगे और बैकलॉग का कवरेज भी आपको यहाँ पे मिलने वाला है। क्लास 11th का रिवीजन और क्लास 12th की प्रिपरेशन भी आपको यहाँ पर भी, क्या मतलब यही इसके लिए ही बैच है। तो 11th का रिवीजन और 12th की प्रिपरेशन यहाँ पे आपको मिलेगी। और इस बैच का नाम है आरंभ 2.0 मेन और एडवांस 2023 के लिए, और इसका नाम है अर्ली एंथ्यूज, और ये jee main और एडवांस 2023 के एस्पिरेंट्स के लिए स्टार्ट होने जा रहा है। ठीक है, इसके बाद मेगा कॉम्बैट यहाँ पे होने जा रहा है, jee main स्पेशल है। इसमें 21 क्वेश्चंस होने वाले हैं 60 मिनट्स में, और इसमें ढेर सारी स्कॉलरशिप है। जैसे Prodigy में था ऐसे यहाँ पे भी ढेर सारी स्कॉलरशिप और रिवॉर्ड्स आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। आप देख सकते हैं कि क्या-क्या स्कॉलरशिप है। अप टू 500 रैंक के जो बच्चे हैं उनको भी यहाँ पे स्कॉलरशिप मिल रहा है। और रिवॉर्ड्स देख सकते हैं, MacBook Air, iPhone, Fitbit, headphone, speaker and vouchers, ढेर सारे यहाँ पे इनाम होने वाले हैं। ठीक है, अब वापस चलते हैं अपने लेक्चर पर। इसके बाद आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल है ये कि 80 kg person is parachuting and experiencing a downward acceleration of 2.8 meter per second square. The mass of the parachute is 5 kg. The upward force on the open parachute is equal to. तो ये पैराशूट है और यहां पे एक पर्सन है, ये 80, ये 5। इस पूरे सिस्टम के ऊपर एक फोर्स लग रहा होगा जो बायंसी फोर्स कह सकते हैं, बायंसी फोर्स कह सकते हैं। और वो बायंसी फोर्स जो एयर की वजह से लग रहा है वो मैं मान लेता हूं F के बराबर है, वही मुझे कैलकुलेट करना है। नीचे की तरफ ग्रेविटेशनल फोर्स की यदि बात करें तो 85 G के बराबर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा। डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है 2.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो आप यहाँ पे न्यूटन सेकंड लॉ इस्तेमाल कर सकते हैं that 85 into G minus F is equal to mass 85 into acceleration 2.8।
सॉल्व कर लीजिए, आपको एफ की वैल्यू मिल जाती है, जी की वैल्यू 9.8 आपको यहाँ पे पुट करनी है। समझ में आया सवाल? तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूं मैं। The back side of a truck is open and box of 40 kg is placed 5 meter away from the rear end. तो यहाँ पे ट्रक बना लेते हैं, ये ट्रक बेड है, ये ड्राइवर का केबिन है और यहाँ पर जितने भी टायर्स आप लगाना चाहें लगा सकते हैं। एक बॉक्स यहाँ पर रखा हुआ है और इस बॉक्स का मास है 40 किलोग्राम और जो रेयर एंड है यानी कि ये वाला जो पॉइंट है, इस पॉइंट से इस ब्लॉक का जो डिस्टेंस है बेटा, वो ब्लॉक का डिस्टेंस दिया हुआ है 5 मीटर, 5 मीटर डिस्टेंस है ब्लॉक का इस रेयर एंड से। कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन ब्लॉक और सरफेस के बीच में 0.15 है, यहाँ कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है 0.15। The truck starts from rest with acceleration 2 meter per second square. ये truck 2 meter per second square से एक्सेलरेट होता है। Calculate the distance covered by the truck when the box falls off. तो आपसे पूछा गया है कि जब ये बॉक्स जो है ये गिर जाएगा तो बताइए ट्रक कितना आगे चल चुका होगा, कितना डिस्टेंस ट्रक ने कवर कर लिया होगा। तो आप चाहें तो इसे ग्राउंड के फ्रेम में भी सॉल्व कर सकते हैं और आप चाहें तो इसे ट्रक के फ्रेम में भी सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको ट्रक के फ्रेम में सॉल्व करके बताता हूँ। तो विद रेस्पेक्ट टू ट्रक यदि बात करें तो ट्रक क्योंकि एक्सेलरेटेड है तो ट्रक की वजह से एक सूडो फोर्स यहाँ पे हम बता सकते हैं। सूडो फोर्स लगेगा mass of body into acceleration is 2, यानी कि 80 न्यूटन के बराबर फोर्स लग रहा है इस ब्लॉक के ऊपर। अब क्योंकि ब्लॉक गिरता है तो इसका मतलब काइनेटिक फ्रिक्शन लग रहा होगा और काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू हम यहाँ पे बता सकते हैं कितनी होगी, coefficient of friction mu into M G, तो आपको मिलेगा यहाँ पे 0.15 इंटू मास 40 इंटू जी की वैल्यू है 10, तो ये दो जीरो से डेसिमल चला गया, आपको मिलता है 60 न्यूटन। तो वही इसका एक्सेलरेशन मैं बता सकता हूं, acceleration of box with respect to truck of course कितना आ जाएगा बेटा, ट्रक के रेस्पेक्ट में बॉक्स का एक्सेलरेशन होगा 80 माइनस 60 डिवाइडेड बाय 40, यानी कि 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आपको ये एक्सेलरेशन मिल जाता है। ट्रक के रेस्पेक्ट में इसे 5 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल करना है विद दिस एक्सेलरेशन, तो आप टाइम बता सकते हैं कितना लगेगा इसको इस यहां तक पहुंचने में। तो S is equal to U T plus half A T square जो फॉर्मूला है मैं इस्तेमाल कर सकता हूं। जो रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट है वो 5 मीटर है, जो इनिशियल वेलोसिटी है वो 0 है, plus half into relative acceleration is one by two into T square T square. तो आपको यहां से टी की वैल्यू मिल जाती है दो चार बीस under root of twenty, under root of twenty second आपको यहाँ पे टाइम की वैल्यू मिल जाती है। इतने टाइम में ये ब्लॉक यहां से यहां आ जाता है।
अब हमें बताना है कि डिस्टेंस कितना ट्रेवल करेगा ट्रक। तो ट्रक के द्वारा जो डिस्टेंस ट्रेवल है S truck with respect to ground of course is equals to initial velocity 0 time t plus half into truck का एक्सेलरेशन ग्राउंड के रेस्पेक्ट में 2 है into t square which is 20। 2 से 2 चला गया तो ट्रक के द्वारा जो डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल किया गया है वो आ जाता है आपके पास 20 मीटर के बराबर। आंसर कितना आ जाएगा आपके पास 20 मीटर। तो जितनी देर में ये गिरेगा ये 20 मीटर आगे पहुंच चुका होगा। तो आंसर हमारा आ जाता है 20 मीटर के बराबर, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है जी, अब आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। The minimum force required to move a body up an inclined plane is 3 times the minimum force required to prevent it from sliding down the plane. If the coefficient of friction between the body and the inclined plane is 1 upon 2 root 3, then angle of inclined plane is equal to. तो angle of inclined plane आपको बताना है। तो देखिए ध्यान से, ये आपके पास एक inclined plane है, angle of inclination theta है, मिनिमम फोर्स इसे ऊपर ले जाने के लिए कितना चाहिए। यदि यहां पे एक ब्लॉक रखा है m मास का, उसके ऊपर फोर्स लग रहा होगा mg sin theta, और फ्रिक्शन फोर्स क्योंकि हमें इसे स्लाइड करवाना है तो हम स्टैटिक फ्रिक्शन को ओवरकम कर रहे होंगे, तो mu m g cos theta के बराबर यहाँ पे फोर्स लग रहा होगा फ्रिक्शन का, स्टैटिक, स्टैटिक फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू। हमें मिनिमम फोर्स लगाकर इसे स्लाइड करवाना है, तो एफ मिनिमम की जो वैल्यू है वो हमें मिल जाती है एम जी, कॉमन ले लीजिए और आपको मिलता है sine theta plus mu cos theta, sine theta plus mu cos theta के बराबर। अब दूसरे केस में दिया है कि minimum force required to prevent it from sliding down. अब देखिए इसकी टेंडेंसी स्लाइड होने की है नीचे की तरफ, तो फ्रिक्शन फोर्स लग रहा होगा इस पे पीछे की तरफ mu m g cos theta, और यहाँ पे लग रहा होगा आपके पास एम जी साइन थीटा के बराबर, और हमें इसे नीचे टपकने के लिए एक फोर्स लगाना होगा इस डायरेक्शन में एफ मिनिमम के बराबर, एफ मिनिमम के बराबर। तो इस वाले केस में जब हमें इसको स्लाइड होने से रोकना है तो मिनिमम फोर्स की जो वैल्यू है बेटा वो आ रही है आपके पास, वो आ रही है आपके पास एम जी को कॉमन ले लीजिए, आपको मिलेगा sine theta minus mu cos theta, mu cos theta. तो क्वेश्चन में कहा गया है कि कितना अंतर है, 3 टाइम्स का अंतर है, यानी कि this is equal to 3 times this. तो मैं यहाँ पे इक्वेशन लिख देता हूं that m g sine theta plus mu cos theta is 3 times m g sine theta minus of mu cos theta. ये हमें क्वेश्चन में दिया है, थीटा की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। एम जी से एम जी कैंसिल आउट हो जाता है, आपको मिलता है sine theta plus mu cos theta is equal to 3 sine theta minus of 3 mu cos theta.
आ, इसको इधर ले जाइए तो आपको मिलेगा टू साइन थीटा, और इसको इधर ले जाएंगे तो आपको मिलेगा फोर म्यू कॉस थीटा। तो भाई यहाँ टू से जो है ये कैंसिल आउट हो जाता है टू बार, और म्यू की वैल्यू है one upon two root three, so one upon two root three आपको यहाँ मिल जाता है। तो टू से टू चला गया, कॉस को इधर ले जाइए तो टेन थीटा की वैल्यू मिल जाती है वन अपॉन रूट थ्री। इसका मतलब क्या है कि थीटा की वैल्यू कितनी है, थर्टी डिग्री के बराबर। थीटा की वैल्यू कितनी है, थर्टी डिग्री के बराबर। अब आंसर चेक कीजिए, आंसर है थर्टी डिग्री। ओके, आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। A block of mass 200 kg is being pulled by some men up an incline plane of inclination 45 degree, coefficient of friction 0.5 as shown in the figure. If each man can apply a maximum force of 500 Newton, then minimum number of men required to just slide the body up the plane is equal to. तो यहाँ देखिए, इसे ऊपर की तरफ हमें खींचना है इस ब्लॉक को, तो क्या करना होगा? तो इस ब्लॉक के ऊपर फोर्स लग रहा है एक तो m g by root two, m g by root two, और ऊपर की तरफ खींच रहे हैं तो एक फ्रिक्शन भी यहाँ पे लग रहा होगा mu m g by root two. तो टोटल फोर्स जो हमें ओवरकम करना होगा वो होगा आपके पास m g by root two one plus mu, one plus mu. अब ये वैल्यू आप कैलकुलेट कीजिए, m g two hundred two thousand divided by under root of two, और यहाँ पे मिलेगा वन प्लस म्यू यानी कि three by two, three by two. तो आगे आपके पास टू से चला गया है वन टाइम, सो ये three thousand by root two, इसको भी आप रूट टू से मल्टीप्लाई कीजिए, रूट टू से डिवाइड कीजिए तो आपको मिलेगा ये fifteen hundred into root two, so fifteen into hundred into one point four, तो ये लगभग कितना आ जाता है आपके पास, ज़ीरो से डेसिमल चला गया और आपको मिलेगा यहाँ पे पंद्रह चौक साठ जीरो छः पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस सौ न्यूटन आपको फोर्स यहाँ पर मिल जाता है। तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो टोटल फोर्स है वो ट्वेंटी वन हंड्रेड न्यूटन के बराबर है। तो हमें कम से कम कितना फोर्स लगाना होगा, हमें ट्वेंटी वन हंड्रेड ही लगाना होगा भाई, कम से कम ट्वेंटी वन हंड्रेड लगा सकते हैं। लेकिन जो हमारे पास इंसान है वो मैक्सिमम पाँच सौ न्यूटन लगा सकते हैं। तो यदि मैं चार मैन यहाँ पे ले लेता हूँ, चार यहाँ पे इंसान ले लेता हूँ, फोर इंसान यहाँ पे ले लेता हूँ, तो वो मैक्सिमम टू थाउजेंड न्यूटन फोर्स ही लगा पाएंगे। ये टू थाउजेंड वन हंड्रेड है, तो हमें पांचवा आदमी भी लेना होगा, पांचवा आदमी भी लेना होगा। तो टोटल इंसान जो चाहिए वो पांच हैं, पांच इंसान हमें लेने होंगे, तो आंसर आ जाएगा हमारे पास पांच। ठीक है, अब आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे मैं क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ। An elevator and its load have a total mass of 800 kilograms. The elevator is originally moving downwards at a speed of 10 meters per second. It slows down to stop with constant acceleration in a distance of 25 meter. Find the tension T in the supporting cable while the elevator is being brought to rest. तो यहाँ आपके सामने एक एलिवेटर मैं बना देता हूँ, ये एलिवेटर है।
और ये एलिवेटर 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रही है। 10 मीटर पर सेकंड इसका स्पीड है। अब होता क्या है कि ये रुकने के लिए, रुकने के लिए क्या होगा, अपना स्पीड कम करती है और 25 मीटर ट्रेवल करके ये जो डिस्टेंस इसने ट्रेवल किया है वो डिस्टेंस है 25 मीटर के बराबर, और ये रुक जाती है फाइनली, यानी इसका वेलोसिटी जीरो हो जाता है, वेलोसिटी जीरो हो जाता है। उसके बाद कह रहे हैं कि जब ये रुकती है तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन आपको यहाँ पे मानना है। तो बताइए कि टेंशन सपोर्टिंग केबल में कितना होगा जब इसको रेस्ट पे लाया जा रहा होगा, यानी कि इस पूरी ड्यूरेशन में देखिए कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो मैं कह सकता हूं कि इसके ऊपर लगने वाला जो केबल का टेंशन है वो भी कांस्टेंट रहा होगा। तो केबल का टेंशन मैं किसी भी इंस्टेंट पे मान लेता हूं टी के बराबर है, केबल में जो टेंशन है टी के बराबर है, नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा mg के बराबर, और इन दोनों फोर्सेस की वजह से नेट एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में होगा। अब इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन मैंने कैसे बता दिया, देखिए बेटा स्पीड जो है यदि कम होती है, एक ऑब्जेक्ट एक सीधी लाइन में चल रहा है, if object is moving in a straight line and its speed is decreasing, that means the direction of acceleration must be opposite to the direction of velocity. तो डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी इसका ये है, तो इसके ऑपोजिट इसका एक्सेलरेशन होना चाहिए। अब क्योंकि कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो मैं इस्तेमाल कर सकता हूं इक्वेशन ऑफ मोशन। यहाँ पे फाइनल स्पीड पता है, इनिशियल स्पीड पता है, मुझे डिस्टेंस ट्रेवल पता है, तो यहाँ पे मैं v square is equal to u square plus two a s लिख सकता हूँ। तो फाइनल स्पीड का square is equals to initial speed का square plus two into acceleration a into s is twenty five. तो एक्सेलरेशन आपको मिलता है minus of two metre per second square, यानी कि इस डायरेक्शन में यदि बात करें तो two metre per second square इसका एक्सेलरेशन है। अब यहां पे मैं न्यूटन सेकंड लॉ इस्तेमाल कर रहा हूं इस जगह पर, तो अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स कितना है टी, डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स कितना है mg, mg मास इसका है 800, तो 8000 आपको मिल गया, is equal to mass 800 into acceleration which is 2। तो आपको यहां से टी की वैल्यू मिल जाती है 1600 प्लस 8000, तो कितना आ गया आपके पास 9600 न्यूटन। सो यहाँ पे टेंशन इन द केबल आ जाता है 9600 न्यूटन के बराबर। ठीक है, आंसर चेक कर लीजिए 9600 न्यूटन। इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। A heavy uniform chain lies on a horizontal table top. एक हॉरिजॉन्टल टेबल टॉप के ऊपर एक चेन है हमारे पास, हैवी चेन है और यूनिफॉर्म है, यानी मास का डिस्ट्रीब्यूशन वहां पर यूनिफॉर्म है। If the coefficient of friction between the chain and the table is 1 by 4, then maximum fraction of the length of the chain that can hang over one edge of the table is equal to. तो हमें बताना है कि कितना मैक्सिमम फ्रैक्शन चेन के लटके हुए पार्ट का हो सकता है जिससे कि वो स्लाइड ना हो, जिससे कि वो स्लाइड ना हो।
तो यहाँ पे एक टेबल बना देते हैं, ये रही सब टेबल आपकी, और इस टेबल के हैं चार पाए, इस टेबल के हैं चार पाए। यहाँ पर एक चेन लगी हुई है और इस चेन का कुछ पार्ट जो है वो हैंग कर रहा है, इस चेन का कुछ पार्ट हैंग यहाँ पर इस तरीके से कर रहा है। मैं टोटल लेंथ मान लेता हूँ L के बराबर है, टोटल लेंथ मान लेता हूँ L के बराबर है, और इसका x अमाउंट ऑफ पार्ट यानी कि x मीटर जो है वो यहाँ पे लटका हुआ है और L माइनस एक्स पार्ट जो है वो यहाँ पे लटका हुआ है। L माइनस एक्स यहाँ पर है और x यहाँ पर है। ठीक है, बात आई समझ में? तो जस्ट हमें गिरने से इसे रोकना है, जस्ट गिरने से रोकना है, यानी कि जस्ट रुका रहे। तो मैं मान लेता हूं कि यहाँ पे x लेंथ इसका है और ये L माइनस एक्स लेंथ है और ये जस्ट स्लाइड होने वाली है। ये जो आपके पास चेन है ये जस्ट स्लाइड होने वाली है। इसका मतलब जो पार्ट टेबल के कांटेक्ट में है उस पार्ट के ऊपर, ये जो पार्ट है बेटा L माइनस एक्स लेंथ का, इसके ऊपर जो लगने वाला फोर्स है इस डायरेक्शन में वो टेंशन T के बराबर है, और जो इसको टेंशन के ऑपोजिट डायरेक्शन में स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा होगा वो अपनी मैक्सिमम वैल्यू पर लग रहा होगा, और उसको मैं लिख सकता हूं किसके बराबर होगा, म्यू इंटू एन के बराबर। तो ये जो टेंशन है म्यू एन के बराबर हमें करनी है, tension is equal to mu into N, equation number one यहाँ पे मुझे मिल जाता है। नॉर्मल समझ गए कि एक नॉर्मल रिएक्शन यहाँ होगा और नीचे इस वाले पार्ट का ग्रेविटेशनल फोर्स होगा mg। सिमिलरली इसका फ्री बॉडी डायग्राम यदि मैं बनाता हूं तो इसका फ्री बॉडी डायग्राम आपको मिलेगा कि ये आपके पास x लेंथ का एक रस्सी है और इसका ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे लग रहा होगा आपके पास mg के बराबर और ऊपर लग रहा होगा टेंशन T के बराबर। ये भी इक्विलिब्रियम है तो ये दोनों फोर्सेस भी आपस में बराबर होने चाहिए। तो यहाँ से T को मैं लिख सकता हूँ किसके बराबर है, mg के बराबर है, यानी इस वाले पार्ट का mg। अब ये और ये आपस में बराबर हैं तो मैं यहाँ पे mg को लिख सकता हूँ म्यू इंटू एन के बराबर। तो यहाँ पे m जो लटका हुआ रस्सी है उसका मास, तो आप लिख सकते हैं x upon total length into m into g is equal to mu. Mu कितना है आपके पास वन बाय फोर इंटू एन, यानी कि इस वाले पार्ट पर कितना नॉर्मल लग रहा है। इस वाले पार्ट पर यदि आपको नॉर्मल कैलकुलेट करना है तो नॉर्मल की वैल्यू आ जाती है आपके पास mg के बराबर, और mg का मतलब L माइनस एक्स लेंथ वाले पार्ट का mass, which is L minus x upon total length L into mass m into g आपको यहाँ पे मिल जाता है। ठीक है, अब यहाँ देखिए mg से mg कैंसिल आउट हो जाता है, mg से mg कैंसिल आउट हो जाता है, एक L से एक L कैंसिल आउट हो जाता है। फोर को मल्टीप्लाई कीजिए, फोर एक्स आपको मिल जाएगा कितना, L माइनस एक्स के बराबर। सो, और फाइव एक्स आपको मिल जाएगा कितना, L के बराबर, तो x की वैल्यू मिल जाती है L बाय फाइव के बराबर।
तो हमें फ्रैक्शन बताना है, जो लटका हुआ पार्ट है वो कितना फ्रैक्शन उसका बाहर रह सकता है। तो मैं फ्रैक्शन के बारे में बता सकता हूं कि L by five divided by total length is L, यानी कि वन बाय फाइव, और परसेंटेज में पूछा गया है तो हंड्रेड से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, इसका मतलब ट्वेंटी परसेंट। अब इस सवाल के आंसर का मतलब क्या हुआ, ट्वेंटी परसेंट का मतलब क्या हुआ, ट्वेंटी परसेंट का मतलब क्या हुआ कि ट्वेंटी परसेंट पार्ट हवा में झूल सकता है, लेकिन यदि ट्वेंटी से ज्यादा यदि हमने कर दिया, ट्वेंटी वन परसेंट ऑफ लेंथ हमने यहां पे हैंग करवा दिया, तो ये पूरी रस्सी, पूरी जो चेन है ये स्लाइड होके नीचे आ जाएगी, पूरी स्लाइड होके नीचे आ जाएगी। बिकॉज यहाँ पे ज्यादा यदि लेंथ होगा तो ज्यादा टेंशन उसमें प्रोड्यूस होगा, ज्यादा टेंशन उसमें प्रोड्यूस होगा तो ये स्टैटिक फ्रिक्शन उसको ओवरकम नहीं कर पाएगा, उसको हैंडल नहीं कर पाएगा और ये स्लाइड होने लग जाएगी जो चेन है टेबल पे रखी हुई है। तो आंसर आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी परसेंट के बराबर।